तो आज का वीडियो होने वाला है Mysore Travel Vlog पर। हम लोग संडे को मैसूर गए थे। बेंगलोर से मैसूर करीब 150 किलोमीटर है और हमें करीब 4 घंटे लगे थे। मैसूर कर्नाटका का दूसरा सबसे बड़ा शहर है बेंगलोर के बाद में और बहुत खूबसूरत शहर है। मतलब बेंगलोर की इतनी आपाधापी के बाद में मैसूर जैसे ब्यूटीफुल सिटी में जाकर बहुत अच्छा लगा था। और रोड्स वगैरह बहुत अच्छी थी। हम करीब सुबह 7 बजे निकले थे और हमें पहुंचने में 4 घंटे लग गए थे, क्योंकि हम बीच में करीब 2 बार हम रुके हुए थे। एक बार ब्रेकफास्ट करने के लिए, एक बार ऐसे ही हम थोड़ी देर के लिए रुक गए थे। और रोड वगैरह बहुत अच्छी थी, रास्ता बहुत खूबसूरत था, बहुत ग्रीनरी थी और ऐसा कोई हमें ट्रैफिक वगैरह कुछ नहीं मिला था। और उस दिन मौसम बहुत अच्छा था। नॉर्मली बेंगलोर का मौसम तो हमेशा अच्छा होता ही है, मैसूर में काफ़ी गर्मी होती है, लेकिन उस दिन बहुत अच्छा मौसम था सब जगह। और ये मेरा सेकंड टाइम था, मैं इससे पहले भी एक बार मैसूर जा चुकी हूँ। उस टाइम पे बहुत गर्म था, लेकिन इस बार तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत मौसम था। और यहाँ पर हम लोग यहाँ पर आनंद भवन में रुके हुए हैं। आनंद भवन बहुत बड़ी चेन है मैसूर, पूरे कर्नाटका की।
और अभी हम यहाँ पर आनंद भवन में हैं ब्रेकफास्ट करने के लिए। इस टाइम पे 8:10 हो रहे हैं सुबह के। तो यहाँ पर मोस्टली आनंद भवन साउथ इंडिया की बहुत बड़ी चेन है। यहाँ पर मोस्टली इडली डोसा जितने भी साउथ इंडियन है वो सब मिलता है। और मेरे फादर इन लॉ को साउथ इंडियन फूड बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है, तो वो अपने लिए कुछ देख रहे हैं। मैं खा लेती हूँ इडली डोसा, मुझे सब अच्छा लगता है। और ध्यान भी खा ही लेता है सब कुछ, तो वो अपने लिए कुछ देखना कहीं कि उन्हें कुछ नॉर्थ इंडियन स्टाइल में कुछ मिल जाए।
केसरी भात और साथ में चाय ऑर्डर की थी। बहुत इकोनॉमिकल है हमारे, इतना सब ऑर्डर करने के बावजूद सिर्फ 500 का ही बिल आया था। बहुत अच्छा, एक बार ट्राई कर सकते हैं। और ये मैसूर ज़ू की एंट्री है, यहाँ पर इसके रेट चार्ट लगे हुए हैं। बहुत बड़ा ज़ू है, बहुत खूबसूरत ज़ू है यहाँ पर।
यहाँ का एंट्री टिकट है 80 रुपीज़ अडल्ट का, और 5 इयर्स से बच्चों का थोड़ा छोटा है 40 रुपीज़ है। और अगर आपको अलग से बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल चाहिए, मतलब जैसे जो मोटर से जो थोड़ा रिक्शा टाइप होती है वो चाहिए, तो उसका अलग से 150 रुपीज़ है। और सीनियर सिटीजन के लिए 90 रुपीज़ है। तो हम लोग क्योंकि पापा हैं और ये भी रिधान भी है, इतना चल नहीं पाएगा, क्योंकि लास्ट टाइम जब हम आए थे तो हम पैदल गए थे और बहुत बड़ा था, मतलब हमें 5-6 घंटे लगे थे। तो उस टाइम पे हमने ऐसी पैदल वाला लिया था, तो अभी हम बैटरी वाला ले रहे हैं। टिकट पे लगे हुए हैं, ठीक है। पीछे क्या है? हमारे जिराफ है, हमारे पीछे जिराफ है, हैं?
और ये मेरे पीछे है मैसूर पैलेस। तो जितना कि ताजमहल में यहाँ पर विजिटर्स विज़िट करते हैं उतने ही मैसूर पैलेस में विजिटर्स आते हैं। तो इसमें बहुत ज़्यादा लोग आते हैं।
मतलब सच में महल जैसा ही ये महल था, बहुत बड़ा था, बहुत खूबसूरत था और बहुत खूबसूरत काम हुआ हुआ था। चाहे कोई वॉल पे कोई पेंटिंग हो या कोई छत पे कोई कारीगरी हो रखा हो या कोई पेंटिंग्स लगी हुई हो या फिर कोई लकड़ी का कोई काम हो रखा हो, उन पे कुछ नक्काशी हो रखी हो, बहुत खूबसूरत है। उनके जो दरवाजे थे बहुत भारी थे, बहुत बड़े थे और उन पे इतनी बारीकी से ये काम हुआ हुआ था। इसके जो हैंडल्स थे, नॉब्स थी भी बहुत सुंदर लग रहा था सब कुछ। और ये वाडियर फैमिली को बिलोंग करता है। वाडियर यहाँ की बहुत बड़ी रॉयल फैमिली है, अभी भी है। और ये उन सबकी फैमिली के मेंबर्स के फोटोग्राफ्स यहाँ पर लगे हुए हैं। वाडियर फैमिली के बारे में कहा जाता है कि इनके 400 सालों से, पिछले 400 सालों से कोई भी बेटा नहीं हो रहा था। मतलब जो भी कोई या तो किसी को गोद लेते थे, किसी कज़न को या फिर किसी अपने भांजे को, भतीजे को गोद लेते थे ये लोग। और फिर और जो भी कोई राजा बनता था उसका भी कोई बच्चा नहीं होता था। तो लेकिन अभी जाके ये ख़त्म हुआ है, इनकी ये जो परंपरा चली आ रही थी वो ख़त्म हुई है। अभी इनका एक बेटा हुआ है शायद एक साल या 2 साल पहले ही। तो यहाँ पर ये छत पे जो काम हो रखा है, यहाँ पर इनका ये रॉयल शीशा है, बहुत खूबसूरत है। मतलब एक बार आना बनता है यहाँ पर। ये मैं ताजमहल भी जा रखी हूँ और ये पैलेस भी, तो मुझे पैलेस बहुत खूबसूरत लगा। मतलब ये ताजमहल से बिल्कुल कोई कम नहीं था, उसको बिल्कुल टक्कर देता हुआ है ये महल। संडे की शाम को 7 बजे से लेकर 7:30 बजे तक पूरे महल में लाइटनिंग होती है, तो ये बहुत खूबसूरत लगता है।
अच्छी की शॉप है हैंडीक्राफ्ट्स वगैरह की, आप चाहे तो कुछ भी यहाँ से ले सकते हैं। काफ़ी अच्छा है लेकिन थोड़ा सा कॉस्टली है।
पसंद आया होगा, पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। मिलती हूँ मैं आपसे एक और नए वीडियो के साथ, तब तक बाय।